नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अंकित और मैं अपने चैनल पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग फाइनल episode में हैं how to draw on textured paper के, और ये एक्सट्रीमली textured paper है जैसा कि फर्स्ट episode में मैंने आपको बताया था। और यहाँ हम बात करेंगे लिप्स के और बाकी फिनिशिंग के बारे में, जैसे चिन्ह हो गया और बाकी जो डिटेल्स होंगी हेयर वगैरह में उसकी भी बात करेंगे। और वीडियो को थोड़ा सा शॉर्ट रखने का मैंने कोशिश किया है क्योंकि ज़्यादा लंबे वीडियोज़ I think आप लोग ज़्यादा प्रेफर नहीं करते हैं, तो मैंने थोड़ा सा शॉर्ट एंड अप किया है। और जो मेन प्रोसेस है वो मैं आपको कोशिश करूँगा बताने की किस तरीके से हमें मतलब इसको इनिशिएट करना है। और देखिए अभी मैं पेंसिल मेजरमेंट को ही मैंने यूज़ किया है इसमें, क्योंकि हमें एग्जैक्ट और लाइकलीनेस को अचीव करना था। अगर हमें ये अचीव नहीं करना होता तो हम कम से कम पेंसिल मेजरमेंट यूज़ करते और ज़्यादा से ज़्यादा हम Light and shades पे काम करते। लेकिन जब एक्चुअलिटी की बात आ जाती है, जब बिल्कुल मिलाने की बात आती है, तो फिर हमें पेंसिल मेजरमेंट को सपोर्ट लेना पड़ता है और otherwise like light and shades के साथ साथ इसको भी यूज़ करना पड़ता है, मतलब दोनों ही मेथड्स को एक साथ यूज़ करना पड़ता है। अब यहाँ देखिए मैं Kneaded eraser यूज़ कर रहा हूँ, जो हाईलाइटेड एरिया है उसके लिए नीडेड इरेजर को यूज़ कर रहा हूँ। और ये पेपर इतना ज़्यादा textured है फ्रेंड कि कॉन्टीन्यूसली प्रोसेस करने के बाद भी वैल्यूज़ उतनी ईजिली अचीव नहीं हो रही हैं जितनी ईजिली नॉर्मल पेपर पे हो जाती है। तो डेफिनेटली थोड़ा सा चैलेंज ज़रूर रहता है इस टाइप की ड्राइंग में, और रिस्क ज़्यादा रहता है कि वैल्यूज़ अगर सही नहीं आई तो एक तो लाइकलीनेस भी अचीव नहीं होगी, दूसरा आ, आपका पेपर जो होता है वो थोड़ा सा कॉस्टली भी होता है, तो बहुत सस्ता भी नहीं होता ये पेपर कि आप सोचें कि इस पर आप ऐसे ही नॉर्मल प्रैक्टिस कर लें। तो डेफिनेटली, लेकिन जब रिजल्ट्स आते हैं तो आपको मज़ा भी आता है। अब देखिए इसी तरीके से मैं यहाँ पे चिन को भी मेजर कर रहा हूँ and then I am finalising the value using the measurement thing, pencil measurement thing, and यही तरीका ऑप्ट किया है मैंने इसमें। और बाकी शुरू मैंने इनिशिएट कैसे किया था वो भी मैंने आपको बताया था लास्ट episode में, जिन्होंने नहीं देखा है वो प्लीज़ एक बार देखना। Light and shades को यूज़ किया था, आइज़ वगैरह को आइडेंटिफाई किया था। और बेसिकली आर्टिस्टिक पोर्ट्रेट्स में जनरली हम यही करते हैं कि इनिशिएशन हमेशा Light and shades को अचीव करके होता है, एंड then finalisation जो होता है, अगर लाइकलीनेस को अचीव करना है, अगर एग्जैक्टनेस को अचीव करना है कि मतलब डिट्टो एक जैसा बनाना है, तो थोड़ा सा पेंसिल मेजरमेंट को सपोर्ट लेना पड़ता है। नहीं, अगर आपको वैसे नहीं करना तो आप बिना मेजरमेंट्स के भी चल सकते हैं, और एग्जैक्टनेस को अगर आप छोड़ दें तो आप बहुत अच्छा पोर्ट्रेट्स भी बना सकते हैं आर्टिस्टिक तरीके से, जैसे मैंने आपको पहले बताया हुआ है, सेंट्स वगैरह को ड्रॉ करके दिखाया था जिसमें। तो अब यहाँ देखिए मैं वुडलेस पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ, ये ग्रेफाइट वुडलेस पेंसिल है जनरल्स की, आप भी ले सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। अगर नहीं है आपके पास तो जो भी नॉर्मल पेंसिल है वो यूज़ करें। मैं तो इसलिए यूज़ करता हूँ कि मुझे बहुत इजी रहता है जल्दी से वैल्यूज़ को ले आने में, ग्रेफाइट की वैल्यूज़ को जल्दी से जल्दी पेपर पे ले आने के लिए बहुत हैंडी है वो पेंसिल। अब यहाँ देखिए पेंसिल इरेजर को मैंने यूज़ करके लिप्स के एरिया को आइडेंटिफाई किया।
तो textured paper का यही मज़ा है। अभी जब आप, मैं इसको दिखाऊंगा आगे चल के आपको वीडियो के एंड में कि जब आप टेक्सचर्स को देखते हैं ना इसके पेपर के, तब आपको बहुत ही एक सुकून मिलता है, एक बहुत अच्छी सी फीलिंग आती है आपके अंदर और एक बहुत ही प्रिंट जैसा textured जैसा और नज़र आएगा आपको, बहुत देखिएगा बहुत अच्छा सा नज़र आएगा कि फैब्रिक के ऊपर किया हुआ है, ऐसा भी लगता है, फील होता है। कई लोग सोचते हैं कि शायद कैनवस पे मैंने ये काम किया है, कई लोग यही पूछते रहते हैं कि ये क्या आपने कैनवस यूज़ किया है, बट कैनवस नहीं है, it's a paper, textured paper जो कि वाटर्स में यूज़ होता है और वाटर कलर आर्टिस्ट बहुत फैमिलियर होंगे इस पेपर से। तो इस पर textured होते हैं बहुत सारे और अप्स एंड डाउन्स होते हैं, जिसको हम बोलते हैं वैली और हिल्स के तौर पे समझ लीजिए आप इसको। और अब देखिए मैं इसी तरीके से जो चिन का साइड है वहाँ पे पहुँचने की कोशिश कर रहा हूँ जॉ लाइन के थ्रू, और ईयर और हेयर जो वहाँ पे आएंगे उसके वैल्यूज़ को लाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं सिक्स बी को भी यूज़ कर रहा हूँ साथ के साथ, क्योंकि इसके टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा हैवी है। मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा जूम करता हूँ, देखिए क्या हो रहा है एक्चुअली। देखिए जो इतने ज़्यादा हैवी टेक्सचर्स हैं इसमें, देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, मैंने थोड़ा जूम किया है। तो ये जो टेक्सचर है इसमें मज़ा भी बहुत है, लेकिन इसमें डेफिनेटली चैलेंज भी बहुत है। ये इतना ईजिली ये इरेज भी नहीं हो रहा है, या आप सोचें जो जनरली smooth paper में या फिर नॉर्मल कार्ट्रिज पेपर में जिस तरीके से आप वैल्यूज़ को हटा पाते हैं या ले आ पाते हैं, बट यहाँ पे Light and shades के साथ uh, इतना आप ईजिली प्ले भी नहीं कर सकते। तो it's a very challenge thing as well, but it's an artistic thing. आप आर्टिस्ट जनरली इसी तरीके के पोर्ट्रेट्स करना प्रेफर करते हैं। वो तो एक जनरली एक पोर्ट्रेट होगा तो उसको भी textured paper पे ड्रॉ करना प्रेफर करेंगे। smooth paper पे तो मुझे नहीं दिखता कोई बहुत अच्छा आर्टिस्ट उस पर काम करता हो। हाँ, कुछ स्पेसिफिक हाइपर रियलिस्टिक या रियलिस्टिक आर्ट वर्क्स के लिए ज़रूर smooth paper को यूज़ किया जाता है, क्योंकि उस पर रियलिस्टिक रिजल्ट्स में लाने, लाने में आसानी होती है। तो अब देखिए बाकी चीज़ों को भी मैं यहाँ दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, जैसे भगवान के गले का सांप है और ऊपर जटाजूट है और उसमें रुद्राक्ष की माला है, तो वो सब तो खैर आप कर ही लेते हैं बड़े अच्छे से, तो मैंने उसको थोड़ा सा टाइम लैप्स ही कर दिया है। यहाँ देखिए शिव के जो दूज का चंद्रमा है सर पे, वो देखिए वो भी मैंने यहाँ पे दिखा दिया बड़ी आसानी के साथ। वो बहुत आसानी से आप कर सकते हैं, क्योंकि Light and shades के साथ प्ले करना इस पेपर पे बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है, ख़ास करके जहाँ पे आपको क्लियर इमेज पता हो। मिड टोन्स में डिफ़िकल्टी है, लेकिन क्लियर टोन्स पे आपको डिफ़िकल्टी नहीं है। जहाँ पे बहुत लाइट वैल्यूज़ है वहाँ पे तो आप जल्दी से लाइट वैल्यूज़ ला सकते हैं, बट मिड टोन्स में डेफिनेटली डिफ़िकल्ट है। तो अब यहाँ देखिए मैं स्नेक का यहाँ पे फेस भी यहाँ क्रिएट कर रहा हूँ। और वो भी वही तरीका, आप पीछे देखिए पूरा डार्क था, मैंने इरेजर यूज़ करके वाइट लाइंस को ले आया और फिर उसके ऊपर फिर डार्क वैल्यूज़ को अचीव कर रहा हूँ। आप चाहते तो अगर आपको शुरू में आइडिया होता तो आप उसको छोड़ भी सकते हैं। मुझे शुरू में इतना डिटेल बनाने का नहीं था मेरा मूड, लेकिन फिर जब बनने लगा तो मुझे लगा कि चलो इसको फिनिश ही किया जाए। तो फिर उसके बाद मैंने वहाँ पे इरेजर यूज़ करके उसके ऊपर भी कर दिया। तो बहुत आसानी से कर सकते हैं वो चीज़ें, इसीलिए मैंने उसको बहुत डिटेल्ड में नहीं किया है यहाँ पे, क्योंकि वो tutorial का पार्ट नहीं। tutorial का पार्ट खाली ये था कि आप textured paper पे इनिशिएट कैसे करें और वैल्यूज़ को कैसे लाएं। तो आपने देखा है इस पूरे tutorial में फ्रेंड कि इनिशिएट मैंने कैसे किया और कैसे फिनिश किया इसको। और भी tutorial आते रहेंगे आगे आने वाले टाइम पे, तो अभी इसको फ़िलहाल यहीं रखते हैं। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिएगा कमेंट बॉक्स में डाल करके। तो thank you friends, please channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you once again.